अगर आपका टैरो Occultt में इंटरेस्ट है, आप सीखना चाहते हैं, we have a tarot certification course जिसमें A to Z about tarot आपको सीखने को मिलेगा। When I say A to Z मतलब बहुत सिंपल सिंपल बेसिक चीज़ों से लेकर जो भी मेन मेन टॉपिक हैं, each and everything connected and related to tarot is covered in this course. अपनी इस जर्नी को कैसे आप फर्दर लेकर जा सकते हैं, यानी कि कैसे आप एक प्रोफेशनल टैरो कार्ड रीडर बन सकते हैं, अपना करियर टैरो में बना सकते हैं, ये भी इस कोर्स में कवर्ड है। और अगर इसी से ही रिलेटेड कोई भी डाउट, कोई भी सवाल आपके मन में है, आप स्क्रीन पे दिए गए नंबर पर हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं, अपने डाउट्स को क्लियर कर सकते हैं। हेलो एवरीवन, मैं हूं Kiran Shahppuri और ये है आप लोगों के लिए जुलाई 2024 की Love Tarot Reading. तो अगर आप जानना चाहते हैं जुलाई मंथ में आपके Partner की क्या एनर्जीज रहेंगी आपके लिए, इस Relationship के लिए आप क्या महसूस करेंगे, फाइनली जुलाई मंथ में क्या होगा, तो ये रीडिंग आपके लिए है। और इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, यानी कि लगन से भी देख सकते हैं, नाम की राशि से भी देख सकते हैं, सन साइन मून साइन से भी देख सकते हैं। जिस साइन से आप कनेक्टेड फील करते हैं या फिर आपको लगता है कि ये आपका साइन है, उसी साइन के हिसाब से आप Tarot Reading को देख सकते हैं। तो चलिए जी देखते हैं कि जुलाई 2024 में आपकी लव लाइफ में क्या हो रहा है। तो चलिए वर्गोस, आप लोगों के लिए देखेंगे जुलाई 2024 में आपकी लव लाइफ में क्या हो रहा है। मेरे पास यहाँ पे तीन सेट ऑफ कार्ड्स हैं। फर्स्ट सेट ऑफ कार्ड्स में हम आपकी एनर्जीज देखेंगे, सेकंड सेट ऑफ कार्ड्स में आपके Partner की एनर्जीज देखेंगे and third set of cards में हम देखेंगे कि फाइनली जुलाई मंथ में क्या हो रहा है। तो आपसे शुरू करते हैं और आपके लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है नाइन ऑफ मटेरियल्स रिवर्स। और ये कार्ड कहता है कि कुछ टाइम से या फिर जुलाई स्टार्टिंग में आप थोड़ा सा प्रैक्टिकल रियलिस्टिक होकर चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं, या फिर आपको ऐसा लग रहा है कि भाई आपने अपने Partner के ऊपर, इस Relationship के ऊपर डिपेंडेंट नहीं होना चाहिए, चाहे फिर वो इमोशनल लेवल पे हो या फिजिकल लेवल पे हो। आप इसकी कोशिश कर रहे हैं लेकिन ऐसा आप कर नहीं पा रहे, यानी कि आप उतना प्रैक्टिकल रियलिस्टिक होकर नहीं चीज़ों को डील कर पा रहे जितना आप चाह रहे हैं, जितना आप यू नो इमोशनल या फिर फिजिकल लेवल पे डिपेंडेंसी Partner के ऊपर नहीं रखना चाह रहे हैं, आप ऐसा भी नहीं कर पा रहे हैं। और इसके लिए सब वर्गोस के लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे, लेकिन डीपर लेवल के लिए एस्ट्रल रोमांस का कार्ड कहता है मन ही मन आपको ऐसा लगता है कि भाई आपके Partner के साथ आपका कोई पिछले जन्म का नाता है, कुछ तो बहुत गहरा एक कनेक्शन है। ये जो रोमांस है वो इस दुनियावी लेवल का नहीं है या फिर सिर्फ और सिर्फ इस लाइफ टाइम तक सीमित नहीं है, कुछ तो इसके बियॉन्ड आपका और आपके Partner का कनेक्शन है। और शायद इसीलिए जितना एक प्रैक्टिकल रियलिस्टिक होके आप चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं, एक यू नो इंडिपेंडेंटली चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं, उतना आप नहीं कर पा रहे हैं।
एंड हॉट डॉग एपेटाइट का कार्ड कहता है कि मिड जुलाई में या जुलाई मंथ में बहुत एक Partner की चाह, Partner की क्रेविंग भी मैं कह सकती हूँ होती हुई दिख रही है। बहुत ज़्यादा you know आप अपने Partner से कनेक्ट करना चाह रहे हैं या फिर ज़्यादा से ज़्यादा समय उनके साथ बिताना चाह रहे हैं, ज़्यादा इंटरेक्शंस करना चाह रहे हैं। और इसी से ही रिलेटेड द सन का कार्ड कहता है कि आप जो भी एक्शन इनिशिएटिव्स आपकी तरफ से रिक्वायर्ड हैं वो आप लेते हुए भी दिख रहे हैं और कहीं you know ये Relationship, Partner काफ़ी एक हैप्पीनेस जॉय आपको दे रहे हैं या आपके पर्सनल फ्रंट में कुछ हो रहा है जिसकी वजह से एक हैप्पीनेस जॉय आप महसूस कर रहे हैं और बहुत एक क्लैरिटी या तो आ रही है चीज़ों को लेकर या फिर आप लाना चाह रहे हैं। तो देखिए मिड जुलाई आपका काफ़ी अच्छा जाता हुआ दिख रहा है। सिचुएशन, सर्कमस्टांसेस सब वर्गोस के लिए डिफर करेंगे क्योंकि ये जनरल रीडिंग है और बहुत एक पॉजिटिविटी, बहुत एक you know beautiful energies आप महसूस करते हुए दिख रहे हैं और इस पॉजिटिविटी के साथ ही आप चीज़ों को डील भी करते हुए दिख रहे हैं। लेकिन एंड जुलाई के लिए स्पॉइल का कार्ड कहता है कि कुछ इशू, कुछ मसला आप महसूस कर रहे हैं। अब देखिए इसके लिए भी सब वर्गोस के लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे। कुछ के लिए आपके Partner का कोई बिहेवियर, कोई एटीट्यूड हो सकता है या फिर आपके सर्कमस्टांसेस हो सकते हैं, आपकी सिचुएशन हो सकती है। अब देखिए यहाँ पे बहुत ही सिंपल सी भी कोई चीज़ हो सकती है, आपके मुंह से कुछ गलत निकल गया या Partner के मुंह से कुछ गलत निकल गया। ये मैं सिर्फ और सिर्फ एग्जाम्पल दे रही हूँ। कुछ तो गड़बड़ आप एंड जुलाई में महसूस कर रहे हैं या फिर कुछ ठीक आपको नहीं लग रहा है और इसीलिए यहाँ फिर अदरवाइज नाइट ऑफ वॉइसेस का कार्ड कहता है कि आप काफ़ी लॉजिकली चीज़ों को डील कर रहे हैं और कहीं you know एक मूवमेंट आपकी तरफ से रहती हुई दिख रही है। अब देखिए ये मूवमेंट सबके लिए डिफर करेगी, कुछ के लिए हो सकता है कि आप मूव ऑन कर रहे हैं और देखिए मैं ये बिल्कुल भी नहीं कह रही हूँ कि आपका Relationship एंड हो रहा है या फिर आप परमानेंटली इस Relationship से मूव ऑन कर रहे हैं। ये सिर्फ और सिर्फ मंथली रीडिंग है और यहाँ पे नाइट ऑफ सोर्ड्स का कार्ड सिर्फ you know and जुलाई की एनर्जीज को रिप्रेजेंट कर रहा है। कुछ के लिए जुलाई मंथ भी हो सकता है, लेकिन फिर से मैं कहूँगी कि एंड जुलाई में कहीं आप या तो ट्रैवल कर रहे हैं within the out of the city या आउट ऑफ द कंट्री, या फिर you know आप बहुत स्पीड से चीज़ों को आगे लेकर जाना चाह रहे हैं, थोड़े से इम्पल्सिव हो रहे हैं और जो भी आप कर रहे हैं कहीं इमोशंस, फीलिंग से गवर्न्ड होकर नहीं कर रहे हैं, आप माइंड से गवर्न्ड होकर चीज़ों को डील कर रहे हैं। और अब देखते हैं कि आपके Partner की क्या एनर्जीज हैं। तो देखिए आपके Partner के लिए ace of inspiration, four of inspiration, six of inspiration, ये तीनों ही कार्ड्स बहुत ज़बरदस्त एक एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट की बात करता है जो कि आपके Partner आपके लिए इस Relationship के लिए स्पेसिफिकली जुलाई मंथ में महसूस कर रहे हैं। अब देखिए एस ऑफ इंस्पिरेशन का कार्ड कहता है कि वो बहुत एक्साइटमेंट के साथ एक नई बिगनिंग इस Relationship में करते हुए दिख रहे हैं और इनफैक्ट मैं कहूँगी बहुत उनकी तरफ से एक्शन इनिशिएटिव्स रह सकते हैं, बहुत उनकी तरफ से एक एफर्ट भी रहता हुआ दिख रहा है। एफर्ट देखिए थोड़ा सा नेगेटिव हो जाता है, जब हम कहते हैं ना एफर्ट तो ऐसे लगता है जैसे कि मेहनत करनी पड़ रही है। और आपके Partner की तरफ से सरफेस लेवल के लिए यानी कि ऊपर ही ऊपर से एक एफर्टलेस सी एनर्जीज आपके लिए रहती हुई दिख रही हैं, यानी कि वो कोशिश नहीं कर रहे हैं, वो एफर्ट नहीं कर रहे हैं, उनको मन से फीलिंग हो रही है कि वो आपके साथ कनेक्ट करें और इसीलिए जो भी एक्शंस इनिशिएटिव्स रिक्वायर्ड है वो लेते हुए दिख रहे हैं, नई बिगनिंग आपके साथ चाहते हुए दिख रहे हैं। फोर ऑफ इंस्पिरेशन का कार्ड कहता है आपके साथ टुगेदरनेस चाह रहे हैं, कंपेनियनशिप चाह रहे हैं। कुछ के लिए ये भी हो सकता है वो गोज आपके Partner आपके साथ मैरिज, लिव इन, एंगेजमेंट चाह रहे हैं एंड बहुत स्ट्रांगली इन्हीं सब चीज़ों के लिए स्टैंड लेते हुए दिख रहे हैं और उनको ऐसे लग रहा है कि भाई जो भी हो उनको इन्हीं चीज़ों से रिलेटेड एक सक्सेस चाहिए और वो हार मानने के लिए तैयार नहीं है, गिव अप करने के लिए तैयार नहीं है। लेकिन देखिए जो भी सरफेस लेवल के लिए वो महसूस कर रहे हैं, कहीं मन ही मन उसका एकदम से ऑपोजिट महसूस करते हुए दिख रहे हैं। अब मैं ये भी कह सकती हूँ कि आपके सामने तो बहुत एंथुजियास्टिक हैं, एक्साइटेड हैं, आपको नहीं जाहिर होने दे रहे हैं, लेकिन डीपर लेवल के लिए या मन ही मन के लिए एंग्जाइटी का कार्ड कहता है कि कोई चीज़ उनको बहुत एंग्जाइटी दे रही है, एक एंग्शियस एनर्जीज महसूस कर रहे हैं, एक रेस्टलेसनेस महसूस कर रहे हैं। अनटिल वी मीट अगेन का कार्ड कहता है शायद मन ही मन उनको ऐसा लग रहा है कि भाई पता नहीं आप लोग लॉन्ग टर्म के लिए मिल पाएंगे, नहीं मिल पाएंगे, या हम ऐसा भी कह सकते हैं उनको मन ही मन ऐसा लग सकता है कि भाई पता नहीं आप दोनों की मैरिज होगी नहीं होगी, क्योंकि यहाँ पे देखिए फोर ऑफ इंस्पिरेशन का कार्ड बहुत ही क्लियरली कहता है कि वो आपके साथ मैरिज चाहते हैं, आपके साथ हमेशा का साथ चाहते हैं और मन ही मन के लिए फोर ऑफ इंस्पिरेशन के नीचे अनटिल वी मीट अगेन का कार्ड कहता है कि एक डाउट उनके मन में आता हुआ दिख रहा है और हेजिटेशन का कार्ड भी इसी चीज़ को कंफर्म करता है कि थोड़ा सा यू नो हेजिटेट कर रहे हैं, या फिर मैं ऐसा भी कह सकती हूँ कि उतना कॉन्फिडेंट वो मन, मन ही मन नहीं महसूस कर रहे हैं जितना कि वो सरफेस लेवल के लिए आपको शो कर रहे हैं, या फिर सरफेस लेवल के लिए जो आपको दिख रहा है उतना डीपर लेवल के लिए या फिर मन ही मन कॉन्फिडेंट वो नहीं फील करते हुए दिख रहे हैं। अब देखिए सिचुएशन सर्कमस्टांसेस अगेन सबके लिए डिफर करेंगे। एंड अब देखते हैं कि जुलाई मंथ में क्या हो रहा है। तो देखिए जुलाई स्टार्टिंग के लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड है six of inspiration, sorry ten of materials reverse. और ये कार्ड कहीं फैमिली की इन्वॉल्वमेंट, इंटरफेरेंस की बात करता है, कमिटमेंट की बात करता है, लॉन्ग टर्म की बात करता है। इनफैक्ट ये यू नो मैरिज को भी रिप्रेजेंट करता है। और ये कार्ड रिवर्स है तो इसी से ही रिलेटेड छोटे मोटे इश्यूज रह रहे हैं, यानी कि हो सकता है कि आप दोनों में से कोई एक मैरिज चाह रहे हैं और आप दोनों के ही कार्ड्स कहते हैं कि you know आप दोनों ही इस चीज़ को चाहते हुए दिख रहे हैं। आपके लिए यहाँ पे सन का कार्ड है, आपके Partner के लिए फोर ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है और ये दोनों ही कार्ड्स मैरिज को रिप्रेजेंट करते हैं। लेकिन इसी से रिलेटेड या तो फैमिली की तरफ से या रिलीजन की तरफ से या सोसाइटी की तरफ से कुछ इश्यूज मसले रह रहे हैं।
एंड द एम्प्रेस का कार्ड कहता है कि बहुत एक प्यार मोहब्बत आप दोनों के बीच में रहता हुआ दिख रहा है, बहुत एक कंफर्ट एक दूसरे के साथ महसूस करते हुए दिख रहे हैं। और हो सकता है ज़्यादा इंटरेक्शन हो रही है, ज़्यादा बातचीत हो रही है, लेकिन डीपर लेवल के लिए यानी कि मन ही मन के लिए डिस्गाइज कंसील का कार्ड कहता है कि कोई चीज़ या तो आप अपने Partner से छुपा रहे हैं या आपके Partner आपसे छुपा रहे हैं, या फिर you know इस Relationship को आप लोगों से छुपा रहे हैं। आपके Partner के कार्ड्स अभी देखे हमने और उनके कार्ड्स में क्लियरली हमने देखा कि भाई जो वो कह रहे हैं कहीं मन ही मन उतना नहीं फील करें। मैं खैर ये नहीं कहूँगी कि वो नहीं फील कर रहे हैं, लेकिन उतना कॉन्फिडेंट यस मैं कह सकती हूँ कि नहीं फील कर रहे हैं। तो अपनी एक ट्रू डीपर लेवल की फीलिंग्स इमोशंस वो छुपा रहे हैं। तो इस भी चीज़ को हो सकता है ये डिस्गाइज कंसील का कार्ड रिप्रेजेंट कर रहा है, या फिर अगर आप लोगों से, सोसाइटी से इस Relationship को छुपा रहे हैं तो वो भी एक इस कार्ड का मीनिंग हो सकता है। फिर से कहूँगी सिचुएशन सर्कमस्टांसेस सबके लिए डिफर करेंगे। और कहीं एंड जुलाई के लिए obstacles and six of materials reverse के कार्ड्स कहते हैं कि कुछ अड़चने, कुछ रुकावटें आप दोनों या तो महसूस कर रहे हैं या फिर आप दोनों में से कोई एक महसूस कर रहा है आगे बढ़ने के लिए। और देखिए रीज़न अगेन कोई भी हो सकता है, लेकिन कहीं सिक्स ऑफ मटेरियल्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि आप दोनों के बीच में कहीं गिविंग एंड रिसीविंग का एक बैलेंस नहीं रहता हुआ दिख रहा है, यानी कि आप दोनों में से कोई एक ज़्यादा दे रहे हैं, दूसरे जन ज़्यादा रिसीव कर रहे हैं। तो देखिए एंड जुलाई में अगर कोई भी इशू मसला आप लोग फेस करें तो थोड़ा सा पॉज करके ज़रूर चेक करें कि कहीं गिविंग एंड रिसीविंग वाली एनर्जीज़ में बैलेंस तो नहीं बिगड़ रहा है, और अगर इस चीज़ को चेक करके करेक्ट करेंगे तो Relationship में जो इश्यूज़ हो रहे हैं उनको भी बेटर कर पाएंगे। तो ये था वर्गोज़ आप लोगों के लिए जुलाई 2024 की Love Tarot Reading। और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।